अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माइंड ट्विस्ट्स में खुश आमदीद। दोस्तों, आज का पहला सवाल है कि वो कौन सा परिंदा है जो जल भी जाए तो जिंदा रहता है? जवाब है जुगनू। चलें बताएं, अगर सब्ज घर लाल ईंटों से बनता हो तो लाल घर किन ईंटों से बनेगा? जवाब है लाल घर भी लाल ईंटों से बनेगा, क्योंकि ईंट का रंग ही लाल होता है। चलें बताएं, दुनिया में वो कौन सा खिलाड़ी है जिसके एक छक्के पर बारह रन्स मिले थे? जवाब है शाहिद आफरीदी। चलें बताएं, वो क्या है जो सदियों से मौजूद हैं मगर उसकी उम्र एक माह से ज्यादा नहीं? जवाब है चांद। चलें बताएं, किस इंसान को खराब सेहत से फायदा होता है? जवाब है डॉक्टर को। चलें बताएं, वो कौन सी चीज है जिसके फटने पर आवाज नहीं आती? जवाब है दूध। चलें बताएं, वो कौन सी चीज है जो कान से निकाली जाती है और उसे हम खाते हैं? जवाब है नमक। चलें बताएं, वो क्या है जो पैदा होते ही उड़ने लगता है? जवाब है धुआं। चलें बताएं, वो कौन है जो सुबह से लेकर शाम तक सूरज की तरफ देखता रहता है? जवाब है सूरजमुखी का फूल। चलें बताएं, वो क्या है जिसे हम खाते भी हैं और पीते भी हैं? जवाब है नारियल। चलें बताएं, वो कौन सा जानवर है जो तीन साल तक सो सकता है? जवाब है घोंघा। चलें बताएं, वो कौन सा जानवर है जो कोई आवाज नहीं निकाल सकता?
जवाब है ज़राफा। चलें बताइए वो कौन सा मुल्क है जिसने खला में सब्जियां उगाने की कोशिश की? जवाब है रशिया। चलें बताएं दुनिया में सबसे बड़ी हीरों की कान किस मुल्क में है? जवाब है ऑस्ट्रेलिया में। चलें बताएं किस शहर को पाकिस्तान का दिल कहा जाता है? जवाब है लाहौर को। चलें बताएं किस मुल्क के शहंशाह ने अपने खून से किताब लिखी थी? जवाब है जापान के शहंशाह ने। जापान के इस शहंशाह का नाम बताएं जिसने अपने खून से किताब लिखी थी। जवाब है सुटोकू ने। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसकी कोशिश करने वाले को कानूनी सजा है और कर लेने पर कोई सजा नहीं? जवाब है खुदकुशी। चलें बताएं वो क्या है जिसके नाम से लोग डरते हैं और उसके लिए मेहनत भी करते हैं? जवाब है इम्तिहान। चलें बताएं वो कौन सा जानवर है जो जबान से अपने कान साफ करता है? जवाब है ज़राफा। चलें बताएं दुनिया की सबसे कीमती और महंगी धात कौन सी है? जवाब है प्लाटिनम। चलें बताएं इंसान एक दिन में कितनी दफा सांस लेता है? जवाब है तकरीबन तेईस हजार दफा। चलें बताएं वो कौन है जिसकी गर्दन है मगर सर नहीं, बाजू है मगर हाथ नहीं? जवाब है कमीज। चलें बताएं वो कौन सा हलाल काम है जो अल्लाह को सख्त नापसंद है? जवाब है तलाक। चलें बताएं वो क्या चीज है जो रोज आती है मगर हम उसे देख नहीं सकते हैं?
जवाब है नींद। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसको हम कभी कभार खाते तो हैं मगर उसका जायका महसूस नहीं होता। जवाब है कसम। चलें बताएं वो क्या चीज है जो इंसान किसी की ले तो सकता है मगर किसी को दे नहीं सकता। जवाब है जान। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जो रोशनी में आपकी साथ होती है मगर अंधेरा होने पर चली जाती है। जवाब है साया। चलें बताएं वो क्या है जो सबके पास है और सब उसे बदलना चाहते हैं मगर बदल नहीं पाते हैं। जवाब है किस्मत। चलें बताएं वो क्या है जो रात में रोती है और दिन में सोती है। जवाब है मोमबत्ती। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसमें सुराख नहीं है मगर फिर भी सारा पानी निगल जाती है। जवाब है बर्फ। चलें बताएं वो कौन सा परिंदा है जो उड़ नहीं सकता मगर तैर सकता है और गोता भी खा सकता है। जवाब है पेंगुइन। चलें बताएं किस औरत को हमेशा ये पता होता है कि इसका शौहर रात को कहाँ होता है। जवाब है बेवा औरत को। चलें बताएं वो कौन सा उर्दू का लफ्ज है जिसे हम लिखते हैं मगर पढ़ते नहीं हैं। जवाब है लफ्ज नहीं। चलें बताएं वो क्या चीज है जिसके बगैर लड़की की शादी नहीं हो सकती है। जवाब है दूल्हे के बगैर। चलें उस सवाल का जवाब बताएं, आगे पीछे साथ चले लेकिन कभी ना हाथ लगे।
जवाब है साया। चलें बताएं, आपके अबू के बेटे की फूफू की भाभी आपकी क्या लगी? जवाब है आपकी माँ। चलें बताएं कौन सा गोश्त खाना हलाल है मगर बेचना हराम है? जवाब है कुर्बानी का गोश्त। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसका पता ना हो, मौजूद होती है, पता चलने पर खत्म हो जाती है? जवाब है राज। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जो बच्चों को जवान कर देती है और जवान को बूढ़ा कर देती है? जवाब है उम्र। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसके काटने पर हम तालियां बजाते हैं? जवाब है मच्छर। चलें बताएं वो कौन सी चीज है जिसका वजन बीस हाथियों जितना है मगर वो आपके सर से भी गुजर जाए तो आपको कुछ नहीं होता? जवाब है हवाई जहाज। चलें बताएं वो कौन सी जगह है जहां जाने के बाद एक इंसान कमाता है? जवाब है कब्रिस्तान।